राजस्थान में एक मासूम ने ऑनलाइन रमी जैसे गेम को मौत की वजह बना लिया। लूणी क्षेत्र के एक मासूम ने सुसाइड कर लिया। वजह थी ऑनलाइन गेम में करीब चालीस हजार रुपए हार जाना। नमस्कार, मैं हूं प्रदीप और आप देख रहे हैं thinQ360। राजस्थान के लूणी इलाके के एक ख्यातनाम गेंदबाज हुए हैं रवि बिश्नोई। उन्होंने देश और दुनिया में अपना नाम किया है। कल ही एक मैच में उन्होंने तीन विकेट लेकर अपने परिजनों को गर्व से भर दिया। उसी इलाके में एक मासूम बच्चा ऑनलाइन गेम की लत में पड़ गया। ये इस देश का दुर्भाग्य ही कहा जाएगा कि बड़े-बड़े क्रिकेट स्टार और बड़े-बड़े अभिनेता ये अपील कर रहे हैं कि ऑनलाइन रमी खेलिए, ड्रीम इलेवन में टीम बनाइए। इसमें आप देख रहे होंगे कि ये खेल पांच सात साल से ऑनलाइन चल रहे हैं। अपने आसपास कोई एक भी व्यक्ति करोड़पति लखपति बना हो तो आप देखिए, ये पैसे सीधे तौर पे आम लोगों की जेब से लूटे जा रहे हैं और इसका उदाहरण ये बना है मासूम बच्चा। गेम, ऑनलाइन गेम एक लत है और यह कंपनियों का फैलाया हुआ एक जाल है। उसमें उलझने की जरूरत नहीं होनी चाहिए, लेकिन बच्चे मानते नहीं हैं, तो बच्चे इसके एडिक्ट हो जाते हैं। इस एडिक्शन को कैसे निकाला जाए, इसको लेके हमने बात की राजस्थान के एक प्रसिद्ध गेमर है अथर्वादित्य, उनसे। और अथर्वादित्य ने बताया कि किस तरह से किसी गेम का एडिक्ट होने से बचा जाए।
आपसे एक चाहते हैं कि एक हमारे सामने कई तरह की ऐसी सूचनाएं आती है जर्नलिस्ट कि गेमिंग करते हुए या मोबाइल एडिक्शन से कई बच्चे मतलब बड़े बुरी तरह प्रभावित हो जाते हैं और उन पे मनोवैज्ञानिक प्रभाव इतना बुरा पड़ता है कि वो उसको छोड़ नहीं पाते।
हम्म। हम्म।
तो चूंकि आप एक बहुत बड़ा वक्त देते हैं, उसके बावजूद आपसे जब बात करते हैं तो लगता है कि आप एक फ्री और कूल लाइफ जी रहे हैं, आप एडिक्ट नहीं हो गए हैं।
Yes, yes, yes. यस।
तो माँ बाप बच्चों को कैसे दूर रखें कि वो खेलें, इट्स ओके, टेक्नोलॉजी फ्रेंडली हो, गेम्स खेलें, खुश रहें, माँ बाप यही चाहते हैं, लेकिन वो एडिक्ट नहीं हो जाए।
हाँ हाँ।
तो प्लीज़ आप इस पे हमें थोड़ा सा।
अब उस पे एडिक्शन पे ना माँ बाप कुछ नहीं कर सकते, वो जो खेलने वाला है उसी को पता होना चाहिए नहीं भाई मैं ज़्यादा से ज़्यादा टाइम तक गेम को ना दूँ। गेम अब पता क्या होता है, अब आप किसी एक ही गेम को पूरे पूरे दिन खेलोगे ना तब दिक्कत होगी। अब समझ लो आपने गेम खेलने के लिए दो घंटे निकाल दिए दिन के कि दो घंटे मैं गेम खेलूंगा, तो वो दो घंटे में से आधा आधा घंटा करके चार गेम्स खेल लो, तो एडिक्शन नहीं होगा।
अच्छा, ये बहुत अच्छी बात है। जी जी बिल्कुल।
आप अगर दो घंटा एक ही गेम को खेलोगे तो उस गेम का एडिक्शन प्रोबेबिलिटी है हो जाएगा।
जी, आप साइकोलॉजी को पढ़ें तो उसमें भी है कि आपका ध्यान बार बार बंटता रहे तो एडिक्शन नहीं होता। तो ये बहुत अच्छी बात बताई आपने आदि कि इस तरह से एडिक्शन नहीं हो।
यस यस यस।
आप कितने गेम खेल लेते हैं दिन भर में?
मैं एक्चुअली ऐसा नहीं है कि हर दिन खेलना ज़रूरी है, कभी मूड पे डिपेंड करता है, मूड हो तो थोड़ा बहुत गेम खेल लेता हूँ।
आपकी कोई टीम भी होगी जो आपके साथ काम करते हैं?
यस यस यस।
कितने लोग काम करते हैं आपके पास?
मेरी टीम में पाँच सात लोग हैं, काम करते हैं।
क्या क्या काम रहता है उनका?
कोई एडिटिंग करता है, कोई थंबनेल बनाता है, कोई कैमरामैन है, कोई लाइटमैन है।
जी जी।
तो राजस्थान से जुड़ी खास खबरों से रूबरू होने के लिए देखते रहिए thinQ360।